नमस्कार, मैं डॉक्टर शैलेंद्र कुमार गोयल, मूत्र रोग एवं सेक्स रोग विशेषज्ञ, robotic and kidney transplant surgeon, Goyal urology and dental clinic, sector 108 Noida एवं Max super speciality hospital Vaishali Ghaziabad से आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको धात या धातु रोग के बारे में बताना चाहूँगा कि ये रोग क्या है और इसका क्या रोकथाम है और इसका क्या इलाज है और क्या वाकई में ये रोग है। हमारे पास बहुत सारे युवा आते हैं जिनकी शादी नहीं हुई होती है, तो वो कहते हैं कि हमें धातु रोग हो गया, उसकी वजह से उन्हें कमजोरी है, उनके बॉडी जो है वो ग्रोथ नहीं होती है, वो पतले होते हैं अपने बिल्डअप में, वो कहते हैं हमें खाया पिया नहीं लगता है। और जब वो पेशाब करते हैं या लेटरिन करते हैं तो उसमें सफ़ेद स्राव होता है जिसको वो कहते हैं कि धातु निकल रही है। ये धातु वर्ड क्या है और इसका ओरिजिन क्या है? धातु से मतलब होता है, धात मीन्स मेटल। तो जब हम समझते हैं कि या हमारे कल्चरली या पुराने सब शास्त्रों में लिखा हुआ है कि वीर्य एक तरीके का धातु है, और फिर इसका हम कॉन्सेप्ट लेते हैं कि हम जब 40-50 डाइट लेते हैं, उस खाने के बाद जब हमारा हमारे रक्त का एक बूंद बनता है और 40-50 रक्त की बूंद से एक मेरुरज्जु या बोन मैरो बनती है और उस 40-50 बूंद मेरुरज्जु से तब जाके एक बूंद वीर्य का बनता है। तो वीर्य इतना इम्पॉर्टेंट होता है और इतनी मुश्किल से बनता है कि उसमें कितनी एनर्जी होती है। बिल्कुल बात सही बात है। और वो वीर्य जब ऐसे ही स्खलित हो जाता है तो शरीर में बहुत कमजोरी आ जाती है। लेकिन शरीर से सारे जो चीज स्राव निकलते हैं, जैसे और दूसरी प्रक्रिया है, जैसे आंसू निकलते हैं, पसीना निकलता है, यूरिन है, लेट्रीन है, तो ये सब चीज़ें अपने आप में कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंस रखती हैं। यदि किसी को लेट्रीन ना आए 5 दिन तो उससे पूछिए कि उसकी क्या इंपॉर्टेंस होती है, उसका पेट फूल जाएगा, दिक्कत होगी। यूरिन में प्रॉपर यदि बॉडी के एक्सक्रीटा नहीं निकले तो उसका किडनी जिसकी खराब हो जाती तो उससे पूछिए कि यूरिन की क्या इंपॉर्टेंस होती है। तो वीर्य बनना एक प्राकृतिक नियम है और प्रकृति ने हमारे को ये वीर्य निकालने का इसलिए बनाया है क्योंकि इससे हम जब सेक्स करते हैं और वीर्य से हम अपने आगे अपनी पीढ़ी को बढ़ा सकते हैं, बच्चे पैदा कर सकते हैं। तो वीर्य एक इंपॉर्टेंट स्राव है और ये बॉडी में उतनी मात्रा में बनता है कि 2-3 दिन में एक बार निकल जाए तो कोई उस पर बॉडी पे कमी नहीं होती है, आपकी नॉर्मल रहती है बॉडी। इतना बॉडी में एक्टिविटी, आप रोज खाना खाते हैं, रोज पानी पीते हैं, तो ये सब नॉर्मल स्राव है, तो इससे कोई कमी नहीं होती है। लेकिन अब हमारे मन में आ जाता है, हम लोग परेशान होते हैं युवा लोग कि हमारा ये वीर्य जो है यदि वो यूरिन के साथ और लेटरिन के साथ निकलता है तो ये धातु रोग है। तो उसका कारण ये है कि जब बॉडी में आपके वीर्य बन रहा है आप सेक्स कर नहीं रहे क्योंकि आपकी शादी नहीं हुई, और आप हस्तमैथुन नहीं करते क्योंकि आप कहते हैं कि हस्तमैथुन करने से दिक्कत हो जाती है। तो जो वीर्य अंदर बना है वो या फिर नाइटफॉल में निकल जाता है, आपके मन में ख्याल आते हैं क्योंकि आप हार्मोनली एक्टिव हैं, हार्मोन्स आपके टेस्टोस्टेरोन एक्ट कर रहे हैं, तो आपके मन में सेक्स के ख्याल आते हैं, तो वो रात में वीर्य निकल जाता है, नाइटफॉल होता है, तो उसे भी हमें लगता है कि बीमारी है। लेकिन यदि वीर्य नाइटफॉल में, स्वप्न दोष में और सेक्स में और हस्तमैथुन से, इनमें से किसी भी प्रक्रिया से नहीं निकलेगा, तो वीर्य ग्लैंड में जो अंदर सेमिनल वेसिकल है, प्रोस्टेट ग्लैंड है, वहां पे जब इकट्ठा होता है और जब वो इकट्ठा वीर्य, एक्स्ट्रा वीर्य जब वहां पे होता है और जब हम लेटरिन करते हैं तो वहां पे दबाव लगता है, तो उस दबाव से वो यूरिन में थोड़ा सा वो सफेदी या वीर्य वो निकलने लगता है, उसको हम कहते हैं कि कमजोरी आ गई या धातु निकल गई। ये तो नॉर्मल स्राव है। यदि हम वीर्य को रेगुलर निकालते रहेंगे, जो लोग शादीशुदा हैं, सेक्सुअल एक्टिविटी जिनकी रेगुलर चल रही है, उनको धातु नहीं होती क्योंकि उनका तो रेगुलर ही निकल रहा है। जो लोग रेगुलर मास्टरबेशन कर रहे हैं उनको धातु रोग नहीं होता क्योंकि उनका वीर्य वैसे निकल रहा है। तो जिन लोगों का वीर्य अंदर रुका रहता है, जो कि नियमित रूप से अपने वीर्य का स्राव नहीं कर रहे हैं हस्तमैथुन या सेक्स द्वारा, या नाइटफॉल भी नहीं होता है जिनको, तो उनका वीर्य इस तरीके से निकलता है जिसको वो बीमारी कह देते हैं। तो मैं ये कहूंगा कि धातु रोग कोई बीमारी नहीं है, ये एक प्रक्रिया है कि जिसमें यदि आप वीर्य नहीं निकाल रहे तो वो बॉडी से वो ऑटोमेटिकली थोड़ा सा निकल रहा है। हाँ, इसमें एक अवयव बीमारी का वहां पे आ जाता है जब आपका वीर्य बहुत दिनों तक नहीं निकलता है और वो अंदर इकट्ठा रहता है, तो वो प्रोस्टेट ग्लैंड में इंफेक्शन कर देता है, तो वो प्रोस्टेटाइटिस जिसको होती है वो, तो प्रोस्टेटाइटिस में भी यही लक्षण होते हैं। उसमें क्या चीज और ऐड हो जाती है कि जब वीर्य निकल रहा होता है तो थोड़ा सा आपको पेन होता है, पेशाब में जलन होती है या वीर्य निकलते समय दर्द होता है, तो इसका मतलब अब उस वीर्य में इतने दिनों तक रुको, रुके होने की वजह से उसमें अंदर इन्फेक्शन हो गया है। तो मैं ये कहना चाहूंगा कि वीर्य का नियमित रूप से स्राव होना एटलीस्ट हफ्ते में दो या तीन बार बहुत हमारे शारीरिक रूप से हमारी ग्लैंड्स का सक्रीशन होने के लिए बहुत जरूरी होता है। मैं दूसरा एग्जाम्पल आपको देना चाहूंगा कि आपके घर में खाना बनता है और आप उसको खाते नहीं है, तो आपकी किचन में वो रखा रहता है, तो मैं कहूंगा या तो आप अपना खाना खा लीजिए, नहीं तो उसको आप दूसरे को दे दीजिए, डिस्कार्ड कर दीजिए। लेकिन यदि वो आपके किचन में वो खाना रखा रहेगा तो आपने कितना भी अच्छा बनाया, दो तीन दिन के बाद वो सड़ जाएगा और किचन में से आपके बदबू आने लगेगी। तो वही चीज वीर्य के बारे में, यदि आप वीर्य नहीं निकालते हैं सेक्स में या मास्टरबेशन में, तो वो या तो नाइटफॉल में निकलेगा या फिर वो धातु रोग जिसको कह देते हैं वो पेशाब और लेटरिन करते समय थोड़ा सा निकलेगा, और नहीं तो वो अंदर रुकेगा और आपकी प्रोस्टेट की ग्रंथियों में इंफेक्शन करेगा। एक और दूसरा मैं एग्जाम्पल देना चाहूंगा, किसी भी ग्लैंड्स के बारे में यदि उसके सिक्रीशंस नहीं निकलते हैं तो वो बॉडी में इंफेक्शंस करते हैं। हमने देखा होगा कि कुछ माताएं जो जिनके जब बच्चा पैदा होते हैं तो दूध उनके छाती में बनता है। और ये जो माताएं दूध नहीं पिलाती हैं और उनका दूध छाती में रहता है तो वो छाती में उनको इन्फेक्शन हो जाता है और वहाँ पे मवाद भी बन जाता है। कई बार उस मवाद को निकालने के लिए उन्हें ऑपरेशन भी कराना पड़ता है। तो बॉडी के किसी भी ग्लैंड में यदि कोई चीज बन रही है तो ये नियमित रूप से स्राव है जिसका बाहर निकलना कोई नुकसान नहीं है। तो धातु रोग कोई बीमारी नहीं है, लेकिन हमारे समाज में अशिक्षा की वजह से हम इसको एक बीमारी मान बैठते हैं और जब हम बीमारी मान बैठते हैं तो हमें लगता है कि इससे हमें कमजोरी आ जाती है, इससे आपको नज़रें कमजोरी हो जाती हैं, कमर में दर्द हो जाता है और आपको ये सब चीज़ें कही जाती हैं कि ये सब दिक्कतें हो गई। तो मैं कहूँगा ये कोई बीमारी नहीं है, जबकि ये एक अशिक्षा का रूप है। और उस अशिक्षा को जब हम मान लेते हैं कि ये एक बीमारी है तो हमें वो सब सिम्टम्स और वो सब लक्षण हमारे को अपने आप में महसूस होने लगते हैं। इस चैनल के द्वारा हम आपको सेक्स की प्रमाणित जानकारी आपको दे रहे हैं। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो व्हाट्सएप पे मैं चाहूँगा कि अपने मित्रों के साथ शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।